Hi everyone, welcome back to code step by step. मैं हूं anil Sidhu. Node JS के इस पार्ट में लोग बात करने वाले हैं फाइल अपलोड करने के लिए एपीआई कैसे बना सकते हैं Node JS की एप्लीकेशन में। तो स्टेप्स के साथ में स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक मल्टर नाम का पैकेज होता है, एनपीएम पैकेज, उसको इंस्टॉल करेंगे। बाद में उस Upload File के लिए राउट बनाएंगे, थोड़ा सा कोड लिखेंगे, पोस्टमैन के थ्रू फाइल को सेंड करेंगे और हमारी फाइल अपलोड हो जाएगी। लास्ट में Interview Question भी डिस्कस करेंगे। सबसे पहले मैं आपको मल्टर का पैकेज, एनपीएम पैकेज दिखाता हूँ यहाँ पे। सो, चाहो तो आप इसकी डॉक्यूमेंटेशन यहाँ से पढ़ सकते हो, बट बेसिकली एक फाइल अपलोड होती कैसे मैं आपको यहाँ से दिखा दूंगा। सो, इसको इंस्टॉल करते हैं। जब तक इंस्टॉल होगा तब तक इसकी डॉक्यूमेंटेशन अगर आप देखना चाहो तो दिखा दूंगा मैं आपको। टर्मिनल ओपन करेंगे यहाँ पे और यहाँ पे सिंपली लिखूंगा npm i multer। हमारी फाइल यहाँ से अपलोड होनी स्टार्ट हो जाएगी। तब तक हम लोग यहाँ पे आते हैं। यहाँ पे जस्ट आप चाहो तो एक सिंपल फॉर्म बना के भी फाइल को अपलोड कर सकते हो या फिर पोस्टमैन से कर सकते हो। यहाँ पे उन्होंने कोड भी दिया हुआ है। इनमें से अगर आपको आ, सिंगल फाइल अपलोड करनी है तो इस तरीके से कर सकते हो, मल्टीपल फाइल इस तरीके से कर सकते हो। काफ़ी सारी चीज़ें उन्होंने दी हुई हैं। एक बेसिक कोड का पूरा पूरा एग्जाम्पल यहाँ पे दिया हुआ है, उसको आप कॉपी पेस्ट करोगे तो भी चल जाएगा। बट don't worry, मैं भी आपको इस वीडियो के अंदर आ, इससे भी ईजी कोड अगर कहूँ तो इससे भी कम कोड के अंदर आपको फाइल अपलोड करके दिखाऊंगा। हाँ, इन्होंने बेसिकली जो अपलोड करके दिखाया वो एक फॉर्म के थ्रू करके दिखाया है, मैं आपको एक एपीआई के अंदर फाइल अपलोड करके दिखाऊंगा। सो, यहाँ पे पैकेज इंस्टॉल हो गया है, यहाँ पे जीरो वर्नेबिलिटी फाउंड हुई है, everything is fine. After that ये टर्मिनल मुझे चाहिए और मैं थोड़ा स्क्रीन को जूम भी कर लेता हूँ ताकि हम लोग कोड को अच्छे से देख पाएँ। और यहाँ पे हम लिखते हैं const express equal to require express। After that हम लोग कॉन्स्ट लेंगे और कॉन्स्ट के अंदर एक और कॉन्स्ट ले लेते हैं। बेसिकली इसको लेंगे हम लोग मल्टर और इसके अंदर हम लोग मल्टर वाला पैकेज इसको लोड करेंगे इस तरीके से। एंड आफ्टर दैट हम लोग ऐप लेते हैं एक्सप्रेस में से, ऐप एक्सप्रेस के फंक्शन को एग्जीक्यूट करते हैं इस तरीके से। अब हम लोग राउट बना लेते हैं app dot post, post route बनेगा, इसके अंदर आपको ध्यान रखना है। और पोस्ट के अंदर हम लोग सबसे पहले यहाँ पे यूआरएल देंगे। यहाँ पे लगा देता हूँ मैं अभी के लिए लेट से अपलोड, इसका यूआरएल है। और आपको पता है कि हर एक route second parameter as a function लेता है। और यहाँ पे लिखता हूँ मैं रिक्वेस्ट एंड रिस्पॉन्स। और अगर मैं इसको रिस्पॉन्स में कुछ डालता हूँ तो अभी के लिए यहाँ पे लिखता हूँ रेस्प डॉट सेंड और इसमें लिखता हूँ फाइल अपलोडेड इस तरीके से। एंड आफ्टर that सबसे लास्ट में आगे हम लोग इसको ऐप डॉट एक लिसनर भी लगा देते हैं ताकि हमारा सर्वर इस पोर्ट, पोर्ट के ऊपर अप रहे। 5000 के ऊपर इसको हम लोग अप कर देते हैं। तो हमारा एक बेसिक राउटिंग बन गई है। इसको एक बार चला के देखते हैं हम लोग। यहाँ पे यहाँ पे सिंपली लिखता हूँ nodemon नोडमोन स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पे आता हूँ, पोस्ट मेथड सेलेक्ट करूँगा, यहाँ पे राउट डालूंगा और इसके अंदर यहाँ पे डाल देता हूँ अपलोड। चलिए यहाँ पे 800 नहीं, 8000 नहीं आएगा, 5000 आएगा। फाइल अपलोड, स्टेटस 200, सब कुछ ठीक आ रहा है। सो, अब हमें करना क्या है कि इसके अंदर हमें फाइल अपलोड करने का कोड लिखना है। उसके लिए एक फंक्शन बनाता हूँ मैं सबसे पहले अलग से। उस फंक्शन का नाम मैं लिख लेता हूँ लेट से अपलोड, या फिर जो भी आपको ठीक लगे। और ये एक मल्टर का बेसिकली एक फंक्शन होता है मल्टर भी। यहाँ पे इसके अंदर एक ऑब्जेक्ट जाएगा। ऑब्जेक्ट के अंदर सबसे पहले जाता है यहाँ पे डेस्टिनेशन। अच्छा, डेस्टिनेशन बेसिकली इंटरनल ऑब्जेक्ट होता है। सबसे पहले इसके अंदर ऑब्जेक्ट के अंदर आता है स्टोरेज, और जो स्टोरेज होता है वो बेसिकली एक अपने आप में एक मल्टर का फंक्शन होता है। इसको यहाँ पे लिखते हैं हम लोग मल्टर डॉट डिस्क स्टोरेज। ये भी अपने आप में एक फंक्शन होता है जो कि एक ऑब्जेक्ट लेता है। थोड़ा सा अजीब लगेगा आपको कोड कि पहले मल्टर और फिर मल्टर के अंदर एक मल्टर का फंक्शन, जी हाँ, बट इसी तरीके से हम लोग इसको यूज करते हैं। एंड आफ्टर दैट इसके अंदर हम लोग यूज करते हैं डेस्टिनेशन। डेस्टिनेशन का मतलब ये हमें फाइल यहाँ पे अपलोड करने का है। ये एक फंक्शन होता है। फंक्शन के अंदर बेसिकली तीन पैरामीटर होते हैं। एक uh, होता है रिक्वेस्ट, आफ्टर दैट फाइल और after that C B, right. और सीबी का मतलब क्या है यहाँ पे, कॉल बैक। बहुत से लोग कंफ्यूज रहते हैं कि सीबी क्या लिख दिया इन्होंने। ये बेसिकली कॉल बैक होता है कि यहाँ पे आप लोग एक्स वाई भी लिखोगे ना तो भी चलेगा, कुछ भी जो भी आपको ठीक लगे वो आप लोग यहाँ पे लिख सकते हो। तो मैं सीबी को, को एग्जीक्यूट करता हूँ। यहाँ पे सीबी के अंदर दो पैरामीटर होते हैं। यहाँ पे फर्स्ट पैरामीटर हम लोग नल देंगे, सेकंड पैरामीटर हम लोग जहां पे हमें फाइल अपलोड करनी है अपलोड्स वाले फोल्डर में करनी है, तो यहाँ पे लिखता हूँ अपलोड्स वाला फोल्डर, राइट। एंड uh, इसके बाद में हमारे पास uh, जैसे कि हमने डेस्टिनेशन लिखा है, सेकंड एक और फंक्शन होता है फाइल नेम करके, ये भी एक फंक्शन ही होता है जैसे मैंने आपको भी बताया। और uh, इसके अंदर भी हमारे पास request comma file comma call back यानी कि सीबी, ये तीन चीजें होती हैं। एंड आफ्टर दैट हम लोग यहाँ पे सीबी को कॉल करेंगे। सीबी के अंदर फर्स्ट पैरामीटर अगेन हमारा नल जाएगा, इसके में यूजली जरूरत होती नहीं है। After that file dot file name, जो भी हमारी फाइल का नाम आ रहा है वो फील्ड नेम भी कह सकते हो आप लोग, बेसिकली फील्ड नेम ले लेते हैं हम लोग। एंड uh, उसके बाद में आप चाहो तो लेट से कि आप कुछ नाम चेंज करना चाहते हो जो भी हमारा फाइल है, उसको मैं थोड़ा सा यहाँ से मॉडिफाई करता हूँ। मैं यहाँ पे लिखता हूँ उसके साथ में अंडरस्कोर और उस पर मैं डेट ऐड कर देता हूँ, राइट। सो यहाँ पे लिखता हूँ डेट डॉट now, now then की जो करंट डेट होगी हमारा वो आएगा, और ये एक फंक्शन होता है। आफ्टर दैट जो भी एक्सटेंशन, एक्सटेंशन चाहो तो आप लोग फाइल में से एक्सट्रैक्ट कर सकते हो, आपको इजीली मिल जाएगा उसका ऑप्शन। बट uh, जो बेसिकली मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ वो मैं इमेज ही अपलोड करूँगा, तो मैं यहाँ पे उनकी एक्सटेंशन बाय डिफॉल्ट जेपीजी डाल रहा हूँ। यहाँ पे लिख देता हूँ जेपीजी। थोड़ा फॉर्मेट करता हूँ कोड को, ओके सो ठीक है। आफ्टर दैट जो ये आप, हमने फंक्शन बनाया इसको एक्चुअली हमें एज अ मिडलवेयर यूज करना है। अच्छा, यहाँ पे हमें ये बताना पड़ता है कि सिंगल फाइल अपलोड करनी है, मल्टीपल फाइल अपलोड करनी है। तो बेसिकली हम लोग सिंगल फाइल अपलोड कर रहे हैं तो सिंगल एक फंक्शन बना देंगे। यहाँ पे ये पूछता है फंक्शन की किस पैरामीटर से आप अपलोड करोगे, तो मैं यहाँ पे आके यहाँ पे फाइल का नाम लिख देता हूँ, let's say user underscore file, ठीक है, ये मैं इसका नाम रख देता हूँ। यहाँ पे फील्ड आएगी हमारे पास फाइल, यहाँ से मैं कोई फाइल को चूज कर लेता हूँ। अभी के लिए मैं क्या फाइल चूज करूँ, डाउनलोड्स में जाता हूँ, जो भी मेरे पास टॉप पे फाइल है मैं इसे उठा लेता हूँ। एंड आफ्टर दैट जो हमने यहाँ पे फील्ड लिया ना, इसको आपको कहाँ डालना है, यहाँ पे इस तरीके से, ठीक है। और अब जो हमने यहाँ पे अपलोड नाम से एक फंक्शन बनाया, बेसिकली ये एक मिडलवेयर होता है, इसको आप लोग यहाँ पे यूज करोगे as a second parameter in your route. अब हम अपलोड करके देखते हैं, आई होप सब कुछ ठीक रहेगा। मैंने यहाँ से सेंड करा फाइल को, यहाँ पे आता हूँ, यहाँ पे देखिए यूजर के नाम से हमारी एक फाइल है वो अपलोड हो चुकी है। यहाँ पे फाइल दिख नहीं रही है, सो लेट मी चेक कि क्या प्रॉब्लम है। एक्चुअली यहाँ पे हमें डॉट लगाना था, जो कि मैंने कोमा लगा दी, इसलिए इसकी एक्सटेंशन नहीं बन पाई है। एक बार फिर से फाइल को अपलोड करके देखते हैं। सेम फाइल में अपलोड कर रहा हूँ और यहाँ पे आता हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हो कि अच्छा ये वाली फाइल जो भी बनाई है, यहाँ पे आप देख सकते हो जो हमने फाइल अभी अपलोड करी है, ये वाली फाइल हमारे पास यहाँ पे आ चुकी है। कोई और फाइल अपलोड करके देखनी है वो भी देख सकते हैं हम लोग। लेट्स से कि मैं यहाँ पे एक्स वाई जी नाम से जो फाइल है उसको अपलोड करने की कोशिश करता हूँ। अब हमारे यहाँ पे थर्ड फाइल इमेज अपलोड हो चुकी है, इसके ऊपर आता हूँ मैं, सॉरी ये वाली, हाँ ये हमारी थर्ड फाइल वाली फाइल थी सर्च विद मल्टीपल फील्ड्स, ये भी अपलोड हो चुकी है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे फाइल को अपलोड कर सकते हो। सो ये सिंपल कोड था, ये आपका सारा का सारा कोड आपको गिटहब के ऊपर मिल जाएगा, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ब्रांच का नाम मिलेगा आपको फाइल अंडरस्कोर अपलोड। और एक Interview Question पूछा जा सकता है कि क्या हमें मल्टर पैकेज की जरूरत है, बिना मल्टर पैकेज के हम लोग फाइल को अपलोड नहीं कर सकते? आंसर है बिल्कुल कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट उसके लिए हमें थोड़ा सा ज्यादा कोड लिखना पड़ता है। बेसिकली Node JS के फाइल सिस्टम के अंदर ये क्रिएट रीड स्ट्रीम नाम से फंक्शन होता है, एक दो फंक्शंस और भी होते हैं, इनकी हेल्प लेके हम लोग डायरेक्टली भी फाइल अपलोड कर सकते हैं, बट मल्टर एक ईजी तरीका होता है, इसलिए ज़्यादातर लोग मल्टर यूज करते हैं। Thank you so much for watching this video. Channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। Bye bye, take care, thank you.